दोस्तो नया साल हर व्यक्ति के लिए लेके आता है उमीद की किरन और ऐसे में ही कई बॉलिड सेलिप्स ऐसे हैं कि जो इस साल अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी और स्पेशल खुशी मनाएंगे जी हाँ हम बात कर रहे हैं उन कपल्स की जो इस साल बनने जा रहे हैं पैरेंट्स टीवी जगत की ऐसी कौन सी एक्टरसेस हैं जो साल 2023 में बनने जा रही हैं मा आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगे तो चलिए वड़े स्टार्ट करते हैं भारती सिंग दोस्तो भारती टीवी जगत की जानी मनी कॉमेडियन हैं जिन्होंने दर्शकों के दिलों में अपनी एक खास जगा बनाई है भारती अपनी परसनल लाइफ अपने फैंस के साथ अपने विलॉग्स के थ्रू शेयर करती रहती हैं वहीं जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले साल भारती के घर जन्म हुआ एक नन्हे महमान का और वो भी शादी के साथ सालवाद दोस्तो भारती अक्सर अपने विलॉग्स में ये कहती हुई नजर आई हैं कि उन्हें अब एक बीटी चाहिए तो आपको बता दें कि हाली में ही इन्होंने अपने एक विलॉग में ये हिंट दिया है कि वो जल्द ही करेंगे अपने घर एक और नए महमान का स्वागत अब देखना ये है कि क्या भारती और हर्ष की बीटी की ये विश पूरी होती है या नहीं दिपिका ककड टीवी की फेमस और सब की लाडली बहू सिमरन यानि की दिपिका की फैन फॉलॉइंग की तो क्या ही बात कीजिए शुएब और दिपिका दोनों की फैन फॉलॉइंग उनकी लव लाइफ के कारण बहाती ज्यादा बढ़ती चली जा रही है ये कपल भी अपनी परसनल लाइफ अकसर अपने योटीब व्लॉक्स के थूप अपने फैन्स के साथ शेयर करते हैं दोनोंने हाली में अपनी सोशल मीडिया अकाउंट पर किया है अनौंस की वो जल्दी बनने वाले हैं पैरेंट्स आपको बता दें कि शादी की छे साल बाद उन्होंने ये गुड नियूस दी है अपने फैन्स को जिसके बाद से ही उनके फैन्स की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं हमारी और से भी शुयब और दिपिका को धेर सरी मुबारक बात गहर खान गहर खान जो की बॉलिट और इंडियन टेल विजन की जानीमानी एक्टरिस हैं साल 2019 में इन्होंने किया फैसला शादी के बंधन में बनने का सोशल मीडिया स्टार्ट जैद दरबार के संग गहर और जैद की इजड डिफरंस की बात करें तो दोनों में 12 साल का इडिया अकाउंट्स विशे से भर चुके हैं आप भी इस कपल को कंग्रेचलेशन कहना मत भूलिएगा मलायका और ओडा दूसों मलायका और अरजुन कपूर काफी समय से लाइम लाइट में बने हुए हैं कभी अपने लिविंग रिलिशन्शिप को लेके तो कभी अपनी फैंसी को लेके दोनोंने काफी सुर्खियां बटोरी और आप आखर ये बात कर दी है इन्होंने अनौंस कि वो जल्दी बनने जा रहे हैं पैरेंट्स आपको बदा दें कि सुनने में ये भी आ रहा है कि इस साल दोनों बनने जा रहे हैं शादी के बंधर में क्योंकि वो अ As a Happy Parents, नेहा ककड, दूस्तों नेहा ककड और रोहन प्रीत की लव स्टोरी के तो है सभी फैंस, वहीं उनके फैंस का इंतजार अब होने जा रहा है, फाइनली खतम, इंडियन आइडल शो में नेहा के बढ़ते वजन को देखकर, उनके फैंस ने ये अंदाजा तो लगा ही लिय है कि नेहा बनने वाली है माँ, तो आपको बता दे कि जल्दी नेहा करेंगे अपने घर एक नन्हे महमान का स्वागत, ये खबर की है एक्सपोज, खुद नेहा के भाई, टोनी कक करने, अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर, जिसके बाद से ही हर तरफ से उन्हें मिल रहा ह खुब प्यार और विशिस, नेहा मर्दा, बाले का वधू से फेमस होने वाली एक्टरस, नेहा ने 2012 में अपने पैरर्स की पसंद के लड़के, अंच्वन अगरवाल से शादी कर ली थी, और शादी के बाद से, नेहा लगातार अपने काम में बिजी थी, और फैमली प्लैन करने का टाइम नहीं निकल पा रही थी, फैन्स और मीडिया अक्सर उन से ये सवाल करते थी, कि आखिर कब वो उने सुनाएंगे गुड नियूस, और अब फैनली शादी की यारा साल बाद, 2030 की शुरुआत में नेहा माँ बनने वाली हैं, और उनका सारा फोकस बस अपने ब पास्टना ने सोशल मीडिया पर ये बात अनाउस करते हुए सब को बताया कि वो इस साल 2030 में पैरेंट्स बनने वाले हैं, इन दोनों की फैन फालोइंग ना सिर्फ साउथ में बलके बॉलिड में भी खूब पाई जाती है, फैन्स इनके सोशल मीडिया पर क्यूट पोस्ट पर देते हैंने बहुत सारा प्यार और अब इस खुश खबरी से हर और से इने मिल रही है मुबारक बात, तो दोस्तों ये थी टीवी जगत की वो एक्ट्रेस जो करेंगे इस साल अपने घर नन्य मेहमान का स्वागत, अब आप भी इने कॉमेंट्स में कांग्रैचुलेशन कहना मत भूलिएगा और इनके सपोर्ट के लिए एक लाइक तो बनता है इस वेडियो पर